नमस्कार विजिया थिमित्रों, केम चो बजा, आशा राखू छुके आप सर्वे स्वस्त होशो, तेमाज कुछड होशो आपड़े भणी रहाँ छिए बायलोजी, बायलोजी माँ चेप्टर नमबर 5, Inheritance and Variation, मतलब के अनुवन सिकता अने भीनता ना सिधानतो तो लास्ट वीडियो लेक्चर माँ आपड़े आचेप्टर नमबर 5 ना इन्ट्रोडक्शन, मतलब के प्रस्तावना विशेनी वातों कम्रीड करेली छे प्रस्तावनामाँ आपड़े एगु किधेलू छे, के जेनेटिक्स अरलेका, it is one type of science which deals with inheritance and variation एवा प्रकार नूँ विग्णान छे, के जे आनुवन सिख्ता ने भीनता साथे संकणायेलू छे, तेना साथे ना सबन दित, क्षेत्रन अभ्यास, जेनेटिक्स मतलब के जनीन विदियामाँ करवामाँ आवे छे त्यार बाद आपणे उपन किधेलू छे, के फादर ओफ जेनेटिक्स, ग्रेगर जोन्थान मेंडल, फादर ओफ एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स मतलब के प्रायोगिक जनीन विदियाना पितामाँ तमे टी एच मोरगन, थोमस हंट मोरगन कही शको छो, फादर ओफ मोरड इन जेनेटिक्स, तमे जेने कही शको छो, विलियम बेट्सन, के जेने, 1906 मां, जेने येवो शब्द आपेलो चे याद राग जो के विलियम बेटसन ने ओगणी 106 मा जेनेटिक्स एवो शब्द आपेलो चे त्यार बाद आपड़े कि देलू हतु के आनुवन शिक्ता नी व्याठिया तो आनुवन सिक्ता सूं छे तो के आनुवन सिक्ता एक एवी प्रक्रिया यापनुआ खे के जहे मां पित्त्रू पेटी मां थी लखष्णों नों वहन खाई चे तेनी संतधिमां मतलब के तेनी अनुगामि पेटीमां लक्षणों वहन ठाई चे जो आनुवन सिक्ता थाई तो तो तमैझी वेरियेशन जोय शकोний तो इमां भीन्ता ठोवा मड़ सै म भिंदानु कारण सेक्ष्योल टाइप ओफ रिप्रड़क्शन लिंगी प्रकार नुप प्रजनन छे पछी संकरण नी वाद करेली हती यह मैं एक्जाम्पॉल लदू पंजाब नी साहिवाल गाई तो प्रस्तावनामा थोड़ी गणी वाद करेली छे अनने आजे आपड़े मेंडलना अनुवन सिक्ताना नियमों विशनी वाद करसू मतलब के लो ओफ इन्हेरिटन्स गीवन बाइद मेंडल बरोबर तमारा बुक मां NCRT ना सिलेबसमा टेक्स्टबुक मुझे खुबज मेंडलना अनुवन सिक्ताना नियमों मतलब के मेंडल्स लोओ औफ इन्हेरिटन्स तो बरो बरो समाझ जो मेंडलना अनुवन सिक्ताना नियमों मतलब के तुम्हें कहीं शको चो के मेंडल्स मेंडल्स लो ओफ इन्हेरिटन्स मेंडल्स लो ओफ इन्हेरिटन्स मेंडल्स लो ओफ इन्हेरिटन्स मेंडल ना आनुवन सिक्ता ना नियोम विशे नी बात करवानी छे अटले तो बरोबर समझ जो point number one मां तम्हें कहीं शको छो के जो तम्हें आनुमनसिक्ता विशेनी वाद करो छो अटले के आनुमनसिक्ता सब्द विशेनी वाद करो छो तो आनुमनसिक्ता सब्द चालो बरोबर समझ जो आनुमनसिक्ता ने तम्हें inheritance कहीं शको चलो आनुमन्सिक्ताने सुखेवाई छोकराओ आनुमन्सिक्ताने इनहेरिटन्स केवाई तमने आनुमन्सिक्तानी व्याखिया ख्याल छे आ एक एवी प्रकरिया छे के जेमा लक्सणुनु वहन पित्रू पेडी मा थी क्या तेवोनी संतती मा मतलब के अनुगामी अटला के पथीनी पेडी मा थाई छे तो आनुवनसिक्ता अर्ला के inheritance आनुवनसिक्ता विशे नो खयाल अर्ला के तेना विशे नू नोलेज तेना विशे नू गनान एना विशे नी अंडरस्टेनिंग ए ओगणीसमी सदीना मधियमा आववानो शरू थियो मतलब के तमें कही शको छो के middle 19th century तो आ बनीगियो एक मार्क नो MCQ आनुवनसिक्ता विशे नो ख्याल अथवा तो आनुवनसिक्ता विशे नी समझन एक कही सदीमा ओगणीसमी सदीना मधियमा आववानो शरू थेलो त्यार बाद तमें कही शको छो पॉइंट नमर दे मा अपड़ा थोड़ी घणी मेंडल विशे नी चर्चाओ कर सू तो बरबर समझ्यो जो तमें वाद करो छो मेंडल विशे तो मेंडल पुरू नाम ग्रेगर जोन्थान मेंडल घणी बदी इंफोर्मेशन से मेंडल विश त्यार बाद तमें कही शको छो के मेंडल छे ए खेडूत नो दिकर हो तो मतलब के खेडूत पुतर हो तो पथी तमें कही शको छो के मेंडल नो अभियास चे एनू स्टडी छे ओके ए युणिवरसिटी ओफ विए नामा थे रूँ छे तेने बेचलर विथ बायलोजी एन मा चेटेटिकल अपरूवल्स तेमा तमने जोवा मढसे मतला पिया गाणीतिक तरक अन्ने आकडाकी तरक तमने मेंडल ना रिजर्ट मा जोवा मढसे पछी मेंडल तो प्रिस्ट हो तो त्यार बाद मेंडल साथ वरस्तु दी वटाणाना ना छोड़ू पर प्रयोगों करेला तो एए इनफर्बेशन तमाना बुक मा आपे लीचे मेंडल नी वाद करिये तो मेंडल नौन अज दफादर ओफ जेनेटिक्स चलो बरोबर समय जो मेंडल इस नौन अज फादर ओफ जेनेटिक्स चनीन विधियाना पिता तरी के तम्में मेंडल ने ओड़खी शको छो में मेंडल ले सु काम केई़ू चलो बरोबर समय जो सिध्य आपने आना कारिये विशन इजवाद करिये छी कियारे हिस्हिस्तरी समत्ता न थी मेंडल ने 7 वर्ष सुधी चलो एटला वर्ष सुधी 7 वर्ष सुधी मतलब कि 5956 लेहने ओगणी सो सो री 151 थी लही ने 163 ए चाला बंडो बर समझे मित्रों पी प्लान्ट मतला तामेशु कही शको आफने सुधीर जो आपी प्लांट सक्था खूब जो महत वनोंगों पी प्लांट मतलब केशूं केशो वट्याडाना चोड़ उपर मेंडल या काम करें लूचे के प्रिदी करें सात वर्ष सुधी करें लुच्छे साथ स्थिन तो साइटीफिक नेम नीवायत करिये तो साइटीफिक नेम पिता तरीक ओड़की शको छो तेने केकला वर्स सुधी? साथ वर्स सुधी क्या छोड़ उपर वटाणाना छोड़ उपर P plant अले के P सम सटाईवाम उपर प्रयोगो करेला अने 156 ती लईने 153 सुधी मेंडले प्रयोगो करेला आनु वन्सिक्ता विशे नी इन्फोर्मेशन करेक्टर से जे मां का एक बिजागरता अलगता शे एना वीशे निवाद करवानी छे तो जो तमें एना कारियानी खासियत निवाद करो तो पोंइंट- Source 1 एनुझे कारी हतू इमा तमें काही शको चो कि एने आकडा की ये प्रुथकरण चालो बरोबर समझेडे हैं आकडा की ये प्रुथकरण करेलो हतू तथा तेमा तम्हें कई शको छो के गाणितिक तर्कनो समा विस्थतो हतो चालो गाणितिक तर्कनो समा विस्थतो हतो मेंडलनु जे उब्जर्वेशन हतो ए उब्जर्वेशन नो आधार आकड़ा किया प्रुथकरण मतलब के तम्हें कई सको statistical analysis और mathematical logic तो गाणी तिक तरक और आकड़ा किया प्रुथा करण नी साथे एक्सपेरिमेंट कही रहा एने एनी साथे तेन ओब्जर्वेशन कही रहा त्यार बाद मेंडले जहेपण काई कारिय कही रहा एता मैं कही शको चो के खुब जू मोटी संखिया मां बरोबर समझो खुब जू म मेंडल ए उब्जर्वेशन करेलो खोरतू और मेंडलनु आकड़ाकिया पुथा करन गाणी अदिक तरक और खुब जू मोटी संखिया मां आक सूँए को अब्जर्वेशन करेला प्लांट मेंडल इस जैवा पित्रू पेडी माँ केरेक्टर्स हता उब्जवा पित्रू पेडी मां केरेक्टर्स मेंडल में दिखे तो यो के संतति मां अटले कि एनी अनुगामी बेड़ी मां जोहला चे तो आरीते आनुवं सीखता आरीते आनुवं सीखता सब्दनु अब्जर्वेशन छेने एई पेला मेंडल ये करेलू छे बरोबर मेंडल येक आरीते प्रयोगों करेला छे त्यार बात तम्हें कहीं शको छो कि मेंडल ना मत मुझब मेंडल ना मत मुझब अले मेंडल ना अब्जर्वेशन प्रमाणे मेंडल ना मत मुझब सुं होतू मेंडले एम किदू कि कोई पण एक लक्षण होई, it means we are talking about the only one character, चलो केटला लक्षण, एक लक्षण मतलब के one character, आ एक लक्षण माटे बे अभी व्यक्ती होई, चलो केटली अभी व्यक्ती होई, बे अभी व्यक्ती होई, मेंडले एम किदू के एक लक्षण नी केटली अभी व्यक्ती, बे अभी व्यक्ती, वो सब्द वापरीस एक लक्षण ना केटला कारको, एक लक्षण ना बे कारको, एक लक्षण ना केटला कारको, एक लक्षण न बे का रखो मेंडले पॉइंट नबर पांच मेंडले आवा विरोधा भासी चालो मेंडले आवा विरोधा भासी अभी व्यक्ती अथ्वा तो का रखो मेंडले आवी विरोधा भासी अभी व्यक्ती मतलब के तम्हें कई सको चो कॉंट्रास्टिंग विरोधा भासी मतलब तम् करेलुक् arrays contrasting okay contrasting traits के बाइि अभिवेक्ति माता सब दशेद privileges अलोह मेंडले मेंडल ला मठ मुझे लक्सलन वह कहा को अनने विरूद्धाबास अभिवेक्ति उपर मेंडले क्यां करेलुक्त नमठ युग्ष्पों चाहिस फॉर एग्जार विच तैबंट मतलत के वक्चार नाम कीणचोड सनमसे अके प्रकांड में चीए प्रकांड नृच्ञी प्रकांड नीऀ गाल प्रकांड ने हुचाई प्रकांड नी उच्छाई मतलब के height of stem, okay what is the meaning of प्रकांड नी उच्छाई, प्रकांड नी उच्छाई मतलब के तमेजेने कही शकवा छो, height of stem, अवे आ लक्षण माटे केटला कारको होई, तो मेंडल ना मत मुझब, मेंडल ना मत मुझब, आ लक्षण ना बे कारको, पाचा ये बे कारको एक बिजाना केवा होई, बे कारको एक बिजाना विरोधा भासी होवा, जो ये, तो बरोबर समझ जो बे कारक छे, एमा थी कारक नंबर एक, कारक नंबर एक, कांतो प्रकांड छे, ये उच्छा होई, प्रकांड नी उच्छाई होई, उच्छा मतलब के तमें जेने तोल जेको नीचा मतलब के तमे जेने फक्ष्क बुक्मा वामन हो मतलब के नीचुबस तो जो मेंडाल सु केहीछ ये और फूक Ł premier जो मेंडाल साकु है के एक लक्ष्ण एक लक्षण माटे केटला तो के बे कारको होए एक लक्षण ना केटला कारको बे कारको होए हवे बे कारक माथी एकज कारक अभिव्यक्त थाई कातो छोड उचा अथवा छोड केवा नीचा बेई एक कारे उचा नीचा जोड जोबा मडे नहीं तुकमा एक छोड मा उचो छो उचो रही ने मंगण गुरुशनी छोड निचो रही अटले एक लक्षण ना बे कारको आ बे कारक माथी एक चुँ थियू अभिव्यक्त थियू उएम बोलू छुँ के जो छोड उचो होए तो आ टोल छे ना इअभिव्यक्ती थिगे ओके इट्रेट थेग्यो जो छोड नि आप बे कारको एक विजाना के वाँ छे विरोधा पासी जो वजिए उचो छोड पछी नीचा चोड बरोबर तो आवू जे विरोधा पासी अभिव्यक्ती वाड़ू काम के रूने इक आम अन्य विग्णानी को माटे एक प्रकार नी फ्रेम बंदेगे मतलब एक प्रकार न илаरी तो हुआ एक अन्य विग्णानी को माटे एक प्रकार नी फ्रेम बनी फ्रेम मतलब के एक प्रकाल नूमार खुत si मैं अन्य विग्णा निकोни पचिना संसदन करबा सरवाःताः वोके पचिना शंसदन करबा अन्य विग्णा निकोन स्रवाःता तीक मैं हो तुमने कई दों आ तमने ख्याल छे के ओगणीश में सदीना मध्य भाग मनानों एव एमसी क्यू छे पथी साथ वरस साइंटीफिक नेम आवर तो हो जोए हवे ट्वेल्स मां छो साइंटीफिक नेम लखी ने नीचे अंडरलाइन करो पेलों औकसर केपिटल ने बाके ने बदाई तमारे स्मोल लखवाना छे पछी आ बदी खासियत तमने ख्याल छे पछी मेंडलना मत मुझब एक लक्षण ना काम करवा मां टेक प्रकार नी फ्रेम एक प्रकार नू मालक हुँ तयार करेलू छे अटली वस्तु बरोबर मगज में बेसी गई अटली वस्तु बरोबर नमने परफेक्ट समझाए गई चलो येस ओके हवे आपड़े जो पॉइंट नेमर आठ वीशे निवाज करिए तो मे मेंडले ले टों डॉतल मेंडले टों अटल साथ लक्षण उपर अभ्यासे करेली ओ चलो के टला लक्षण उपर अभ्यासे करेलो बरोबर समझ ओ लक्षण केटला मेंटली है टोकेश साथ कोणा लक्षण optics तो में लखी नहीं प्रकान्नी उच्छाई एवा एना सीवाई ना बिजा छो अटले बिजा छो ने आ एक छो प्लस एकटला टोके साथ टोटल आवा साथ लक्षण उपर मेडल इसूं करेलो छे अभियास करेलो छे समझ्जो लक्षण साथ होई तो अभिव्यक्ती केटली था मतलब के तमें कही सको छो के ट्रूली ट्रूली ब्रीड ट्रूली ब्रीड ऋके ट्रूली ब्रीड सुध सवर्धी छोड पर मेंडले सुम करेलू छे तो के मेंडले पतानो स्टडी मेंडले पतानो अभियास एनो रिसर्च एनो अब्जर्वेशन आखो 14 सुध सवर्धी छोड ऊपर करेलू छे जो आमाँ idea कीमा लचानों मरता मेंडले केटला लग्सनतों अभियास कईड़ोuite अभिव्यक्ति चोळ लुँदホुत yeah 53 कराई वो तो मेंडले 14 छवड़ वुदाई ओ और पहेच कराई वो अभियास मैं शूँ रू तोक अभियास म surveillance ये Parkinson चाव संक्रन के सिंप्ध़ो hybridization okay what is the meaning of संकारण तमें कहीं शको चाओ hybridization संकारण एक एवी पद्जदी के जहेमा इच्छीत लक्षणों ने आपड़े बी अलग-अलग सजीवो बी अलग-अलग जादी ना सजीवो वचे लिंगी प्रजेन द्वारा इच्छीत लक्षणों ने मेडवी शके छिए फरी बो केटली तो के बे अभिवेक्ति अटेबल मां थी एक MCQ बोड मां सोटका पूछावानों छे उसमों बोलुचू टेबल मां थी बोड नी एक एक अबारनों छेमों साथ लक्षण लखी साथल लखर्णी केसे लीए 14 अभिवेक्ति लखीस अब गोहतवनिवार्द तो समझो लक्षण नम्बर एक ने अभिव्यक्ति केटी लिए बे हवे इ 2 माथी बरोबर समझ जो बे अभी व्यक्ति मेंग एक प्रभावी थे प्रचन एक ह न जब दोमीननट में धावी डोमीननट कैसी प्रचन नोन रिशेसस्यो एस ओप सो वन इस डोमीननट एन अधर बन लोन इस सटे प्रभावी ने B duo चालो, आइन सो लखि हीचों प्रभावी अभीवेक्ति घणालोको सीध्या सुँ बोले खबर थे प्रभावी जनिन जनिन, प्रछन जनिन, खोटन शब्द छे, कोई दीनों आभे आणे जनिननों केवाई, आने अभीवेक्ति यह हूँ प्रभावी जनीन और डुधे साइड मा लखुझें छेलेूं प्रचन अभिवेक्ति प्रभावी अभिवेक्ति प्रचन अभिवेक्ति इंगलीश मा और आने प्रेक्टर पछी आने सांग आऊसे तो कि आने के वाण से dominant trait dominant trait लखी दो साइड मा टूक मा it is known as dominant trait प्रचन ने सूं के वाई तो के recessive trait ओके recessive trait तो आई यहां लक्षण लखवाना छे यह प्रभावी अभी वेक्ती अने तेनी प्रचन अभी वेक्ती लखवानी छे तो पेला आपने लक्षण लखी लए लक्षण नंबर एक इमें लखेल उच्छे लक्षण नंबर एक सूं छे तो के प्रकांड नी उच्छाए लक्षण नंबर एक सूं छे लक्षण नंबर एक मा आउसे प्रकांड नी उच्छाए चालो त्यार पार लक्षण नंबर बेमा वाहतर सुन आएउसे लक्षान नंबर माय आए अए बीज मार्ण बीजनो शाइज। लख टocr लर्फ मैंने कर दो लम से लिलभ मकानओ ता poverty न फोल्वा में बह्ताँ 딱तां कार, बीज बने, ऊक्ळी बीज निवाद करbeiten, बीज ना आकार और बीज ना रंग निवाद करें त्रण के नंबर 4 तपने को enfants मतलब मतलब spec चिंग निवाद करू सुग लखुशकों संग नी नवान अने पची लख हूं हूं सिंग नो रंग चालों सिंग नो आकार शिंग नो रंग मतलब के श्याइप ओफ ओफ पोड अने कलर ओफ कोड आसेजर ले सरग्वानी शिंग न थी ओख थावानी आ बटाना जेमा 1 ने ? ओलकीस नेक्स करेक्टर मां के वटणा माझे पुष्प जोवा मढेचे ए पुष्प नो रंग अने छेले लखीस पुष्पनु स्थान छेला लग्ये सुन्ग पुस्पनू स्थान तो अटलाक सु थेगिया सात करेक्टर, आपणे मेंदल ना मुजब, मेंदल ना मुजब, एक करेक्टर नी बे अभी कारको, जो कारक अन्य अभी व्यक्ति मैं डिफ्रेंस चेवा, वें बोलू, एक लक्षन ना बे कारक, साचु, पन उचओं छळवई ने तो एनने तम्हें अभिवयक्ति क्यों छो अभिव्यक्ति मतलब के जहें पोट सी吧 त्यू छेर तुर्ब आपने जो प्रकांद नी उच आएमा टोल मतलब के उची उचाई छे उच्चा प्रकाड छे प्रभावी छे अने वामन वामन ने तमें कहीं सको छो ड्वाफ्ट वामन ने तमें कहीं सको छो ड्वाफ्ट तो याद रख जो मित्रों के टोल ए प्रभावी अभी वेकती वामन अटले के ड्वाफ्ट ए प्रच्छन अभी विख्ती हवे जो आपणें करिए बीजनों आकार चलो आकार करें वो छे तो किया राउंड आब डिजन कर और बीजना रंगनी वाद करो तो मैं कही शको चो यलो is a dominant trait यलो मतलब के पीडो पीडा कलर ना बीवो इतो है प्रभावी अभी व्यक्ती छे एन सेकंड वन इस अबाउट दे ग्रीन ग्रीन मतलब के लीलो ए लीलो ए प्रचन अभी व्यक्ती छे यलो dominant अने ग्रीन के वो छे ग्रीन रिससीव छे ओकी हवे जो आपड़े शिंग ना आकारनी वाद करीए तो तो मैं कही शको चो फूलेली अड़ले के तमें जैने फूल कही शको छो फूलेली ए डोमीनन छे अन्ने आया सामें आउसे संकुचित कॉंस्रिक्टेड संकुचित मतलब के प्रचन अभी व्यक्ती सिंग ना रंग नीवाद करो समझ जो बीजना रंग मां सूँआ तू यलो ग्रीन आया उंजू कर नाको ऑई यहां ग्रीन छहने डोमीनन WIL हई यलो छे एके वह दिढो है अन्ने यलो छे पीडो चे जह रिससित्यों बप्रचन पूश्प नुस्थान ओके अग्रिय स्थान कोक्षिय उस्थान कैम कक्षिय नुकर यश्थान का इंए कीश एकप्ससर ऑनन्य तर्मिणाल परिदीयर तो एक मिरिया वोई था के वा छह ते प्रचन चे ओकाल तो आरीते मेंडले केतला तो सम्झा mantas अभेगं गिiasm 4 अभी वेक्टी सात्रवा अभी आने साथ प्रचन सात्ने स्याख चौद अभी व्यक्ति पर व्यास के रू अने ने सवफ करू एने संक्रण के रू चौद सूध सभरा दित अन्म है अने संक्रण चबरत DR, 1 ऊचो पू नाचो छोड़ काफर्पेडी एक उचो पू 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 पूच वथ tusk, थाल खरब चड़ा वीजवाड़ो छोड़ खबरपेटी तो तम्हें साथ आवा छोड़ लियो और साथ आवा छोड़ लियो तो टोटल तो चव थाई के नो थाई तो के येस तो आ थेगिया छे थोड़ों घंड़ों बेजिक कुण से पापड़े बहीना के मेंडल ना आनू वनसि मेंडल ना मुझब एक लक्षण ना बे कारपो बे अभिव्यक्ती छे बे के वी विरोधा वासी छे एक्जामपल ती समझाईवू साथ लक्षण चाओध अभिव्यक्ती चाओध सुध सवर्दित छोड़ पची आ तमारा तमारी बूक मां एक टेबल आई पूछे जमणी स पूष्प वाइड कलर ना पूष्प वाइड कलर ना पूष्प ओके पची गोड खरबा चुड़ाएवा भी तमने डाबी साइट ने पाईजु मां बतावेला छे यह याद रखो तमें भूल करसो तो के तमें जे प्रभावी छे न यह प्रच्छन लखिया उसो ने पांच लोखत जो से तो आधनों लेक्षन आयां संपूर्ण पड़े समाप्च थाई छे आशा राखू चुके तमने जबर्जस समझाएगी उसे नों समझाण होए तो तो तमें को गमेत यारे टेलीफोनीक माधियम द्वारा मेसेज करीने के फोन करीने तमें पूछी शको सबता करें में में पांच टीनव में ठायाए हूंव lights